सो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे इस चैनल super nerd में। तो फाइनली अब टाइम आ चुका है Wonder Woman 1984 को रिव्यू करने का। अब यूँ तो मैं कोई प्रोफेशनल रिव्यूअर नहीं हूँ, लेकिन मुझे ये मूवी कैसी लगी मैं अपने ओपिनियंस तुम्हारे साथ शेयर करने वाला हूँ और ट्राई करूँगा कि तुम्हें किसी भी तरह का कोई स्पॉइलर ना दूँ। तो कह सकते हो कि ये रिव्यू स्पॉइलर फ्री कई हद तक होने वाला है। साथ ही साथ मूवी में मुझे क्या-क्या चीज़ें अच्छी लगी, क्या-क्या चीज़ें अच्छी नहीं लगी और ये सभी चीज़ें मैं डिस्कस करूँगा ही। साथ ही साथ हम अपन ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या ये मूवी जो है वंडर वुमन 1 यानी वंडर वुमन की जो प्रीवियस मूवी थी उससे ज़्यादा बेटर थी भी या फिर नहीं। सो अब without wasting any more time चलिए शुरू कर लेते हैं आज के इस अमेजिंग वीडियो को। तो देखो, हर कॉमिक बुक मूवी की तरह इस मूवी में भी कुछ अच्छी चीज़ें थी, कुछ बुरी चीज़ें थी। मैं अपने ओपिनियन के हिसाब से बताऊंगा मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा मूवी को लेके। और तो सबसे पहले जो चीज़ मुझे अच्छी लगी वो है मूवी का डायरेक्शन। मूवी का डायरेक्शन लिटरली काफ़ी अच्छा है। पैटी जेनकिंस ने ये फिर से साबित कर दिया कि वो एक काफ़ी अच्छी डायरेक्टर है और प्रीवियस मूवी की तरह इस मूवी का भी डायरेक्शन तुम्हें काफ़ी बेहतरीन लग सकता है। मतलब डायरेक्शन कहीं पे भी एवरेज नहीं है, अबव एवरेज डायरेक्शन है, काफ़ी अच्छा डायरेक्शन किया गया है मूवी के अंदर। मूवी में जो है हर एक्टर ने जो है काफ़ी अच्छी एक्टिंग की है। गैल गैडोट की बात करें तो गैल गैडोट ने प्रीवियस डीसीयू मूवीज़ में ही ये शो कर दिया कि वो वंडर वुमन के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। जिस तरीके से हम लोग सुपरमैन के लिए हेनरी कैविल और आर डी जे को एज आयरन मैन जो है इमेजिन करते हैं, उनके अलावा किसी और एक्टर को इमेजिन नहीं कर सकते हैं। सेम चीज़ अब गैल गैडोट के साथ भी होती है, उनका रोल काफ़ी बेहतरीन रहा है। मुझे पर्सनली सबसे अच्छा मूवी में एक्टिंग कह सकते हो कि पेड्रो पास्कल की लगी। उन्होंने मैक्सवेल लॉर्ड को काफ़ी अच्छे तरीके से पोर्ट्रे किया है, उनकी एक्टिंग बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त रही है मूवी के अंदर। और कॉमिक बुक फैंस को मैं पर्सनली ये कहूँगा कि हाँ, कॉमिक बुक फैंस को जो है मैक्सवेल लॉर्ड का कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। इसे कॉमिक से थोड़ा डिफरेंट रखा गया है, थोड़ा एक्यूरेट रखा गया है, तो उस बेसिस से जो है कह सकते हो कि काफ़ी बेहतरीन लगता है। बाकी क्रिस पाइन का रोल जो है काफ़ी बढ़िया है। उन्होंने मतलब स्टीव ट्रेवर का जो कह सकते हो कैरेक्टर है वो बिल्कुल कंफ्यूज्ड है, वो नई चीज़ों को एक्सप्लोर कर रहा है। वही चीज़ जो हमें कह सकते हो कि प्रीवियस मूवी में जो है वंडर वुमन के साथ देखने को मिली थी, थोड़ा थोड़ा सिमिलर स्टफ आता है। और क्रिस पाइन के कैरेक्टर यानी कि स्टीव ट्रेवर की वजह से ही मूवी में काफ़ी सारी जो है फ़नी चीज़ें भी होती हैं। बाकी अगर मैं आ जाऊँ क्रिस्टन विग के कैरेक्टर के ऊपर, तो जब ये डिसाइड किया गया था, जब ये अनाउंस हुआ था कि क्रिस्टन विग जो है चीता का रोल करेंगी, तो बहुत से लोगों को ये चीज़ पसंद नहीं आई, ये डिसीजन पसंद नहीं आया। तुम जानते हो कि जब भी कोई डीसी के कैरेक्टर के लिए कोई एक्टर को कास्ट किया जाता है तो कंट्रोवर्सी तो होती है, लेकिन एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा बढ़िया ही था। मतलब क्रिस्टन विग का मैं आगे बात करूंगा इसके ऊपर कि मुझे क्या चीज़ अच्छी नहीं लगी, लेकिन अगर देखूँ एक्टिंग वाइज मैं कहूँ तो चीता का रोल उन्होंने काफ़ी अच्छा किया है। अब एक चीज़ आती है कि मूवी की स्टोरी काफ़ी सिंपल रही है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि मूवी अगर सिंपल है तो मूवी अच्छी नहीं है। तुम शज़ैम जैसी मूवीज़ को देख सकते हो, मूवी काफ़ी ज़्यादा सिंपल थी फिर भी जो है इंटरटेनिंग थी। और वही चीज़ यहाँ पे भी आती है कि ये मूवी जो है काफ़ी सिंपल है लेकिन फिर भी काफ़ी इंटरटेनिंग भी है।
लेकिन ये चीज़ है कि मूवी का जो फर्स्ट हाफ है वो थोड़ा स्लो चलता है और इसीलिए हो सकता है कि फर्स्ट हाफ कुछ लोगों को बोर करे, लेकिन जब सेकंड हाफ आता है तो मूवी जो है कह सकते हो कि अपने ट्रैक पे पहुंच जाती है और मूवी इंटरटेनिंग होना और ज़्यादा जो है कह सकते हो कि शुरू हो जाती है। मतलब उसमें वो चीज़ें, वो वाइब्स आनी शुरू हो जाती है जो तुम एक कॉमिक बुक मूवी से एक्सपेक्ट कर सकते हो। अब अगर मैं बात करूँ मूवी के टोन की, तो मूवी की टोन उतनी ज़्यादा मुझे अच्छी नहीं लगी। अब मूवी बेसिकली एटीज़ के टाइम पे सेट है तो कलरफुल तो होगी ही, लेकिन वंडर वुमन की मूवी मुझे पर्सनली वाइब्रेंट ज़्यादा पसंद है, तो इस वजह से कह सकते हो कि मुझे ये चीज़ पसंद नहीं आई। बाकी जो क्लाइमैक्स पहुँचते पहुँचते जो एंड जो है कह सकते हो मूवी का पहुँचते पहुँचते जो कह सकते हो कि एक तरीके से डार्क टोन अचानक से आता है, शिफ्ट होता है। स्पेसिफिकली जो फाइट होती है वंडर वुमन और चीता की, वो जो सीन है तो वो मुझे काफ़ी बेहतरीन लगा, काफ़ी वेल कोरियोग्राफ भी लगा, क्योंकि वो कह सकते हो वहाँ पे जो है मूवी थोड़ा डार्क टोन लेती है और वो चीज़ काफ़ी बेहतरीन थी। बाकी अगर मैं बात करूँ एक्शन सीक्वेंसेस की, तो मूवी का एक्शन सीक्वेंसेस एवरेज हैं, उतने ज़्यादा बेहतरीन किस्म के एक्शन सीक्वेंसेस हमें देखने को नहीं मिले हैं जितना तुम एक बेहतरीन किस्म की कॉमिक बुक मूवी से एक्सपेक्ट कर सकते हो, बट स्टिल वो देखने लायक हैं। लेकिन जो मूवी की सबसे बेस्ट चीज़ है वो है मूवी का बीजीएम। जितने भी साउंड ट्रैक ले लो, जो कह सकते हो कि Background Music है, हैंस ज़िमर ने बहुत ही बेहतरीन काम किया है। मतलब लिटरली तुम बिल्कुल उस म्यूज़िक के फ्लो में चलते रहोगे। मतलब जब तक जो मूवी में जहाँ पे जो साउंड ट्रैक यूज़ किया गया है वो वो जगह पे जो है तुम उसे लिटरली फील कर सकते हो, और ये चीज़ जो है मूवी की काफ़ी बेहतरीन है। बाकी स्टार्टिंग में जब कह सकते हो कि ये मूवी के बारे में सब कुछ हुआ था, मूवी अनाउंस हुई, मूवी का ट्रेलर आए, तो मेरी कोई ख़ास एक्सपेक्टेशन नहीं थी। मुझे लगी थी ये मूवी एवरेज रहेगी, लेकिन मेरे लिए ये मूवी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा निकली। मतलब मैंने कुछ खास एक्सपेक्ट नहीं किया था। जिस तरीके से कह सकते हो कि बर्ड्स ऑफ प्रे का जब ट्रेलर आया तो बर्ड्स ऑफ प्रे से कुछ खास एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट नहीं किया, लेकिन फिर भी मूवी पसंद आई मुझे। तो वही चीज़ इस पर भी आती है। अब मैं इसे कंपेयर नहीं कर रहा हूँ उस मूवी से, बस एग्जाम्पल के लिए मैंने बताया। बाकी कोरियोग्राफी अच्छी थी, और लेकिन ये चीज़ भी निकल के आती है कि मूवी में कुछ अनएक्सपेक्टेबल स्टफ्स हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो तुम एक्सेप्ट नहीं कर पाओगे। वो चीज़ें क्या है वो तुम्हें मूवी देखने के बाद ही पता चलेगी, क्लाइमैक्स आते आते तुम्हें समझ में आ जाएगा। और जैसे कि मैंने बात की थी क्रिस्टन विग के कैरेक्टर की, तो जो क्रिस्टन विग का कैरेक्टर है यानी कि चीता, वो कॉमिक्स में बहुत इंपॉर्टेंट है। कह सकते हो कि वंडर वुमन के सबसे बेस्ट विलन्स में से एक है, और इसीलिए मैंने ये सोचा था कि हाँ चीता के कैरेक्टर के साथ हमें कुछ बेहतरीन चीज़ें देखने को मिल सकती है, बट चीता का कैरेक्टर कुछ खास नहीं था, और मतलब मेरे हिसाब से तो मूवी में मतलब कह सकते हो कि उसे बेहतरीन तरीके से जो है डेवलप नहीं किया गया और उसे जो है एक साइड विलन के तौर तौर पे कह सकते हो यूज़ किया गया है। वो चीज़ अच्छी मुझे नहीं लगी, क्योंकि ये लोग चाहे तो चीता को बेहतरीन बना सकते थे, उसे उसका जो है पोटेंशियल ज़्यादा दिखा सकते थे। मतलब मैं कह सकता हूँ कैरेक्टर की पोटेंशियल की बात कर रहा हूँ कि कैरेक्टर का क्या पोटेंशियल हमें देखने को मिलता है स्टोरी के ऊपर। तो स्टोरी पे जो है कुछ खास इफेक्ट चीता का कैरेक्टर का हमें देखने को नहीं मिला है एज़ कंपेयर टू जैसा हमें कॉमिक्स में देखने को मिलता रहा है। लेकिन हो सकता है फ्यूचर में चीता का जो ये लोग रीयूज़ करें, और वो कैसे होगा वो तो अब डीसीयू ही वाले जाने। बाकी मैंने मूवी के टोन की बात की है, मूवी का टोन जो है ठीक ठाक था, मतलब उतना बेहतरीन नहीं था। वो जो डीसी की मूवीज़ की वाइब होती है वो वाइब मिसिंग थी इसमें।
बाकी मैंने बता ही दिया कि मूवी अच्छी है, ऐसे बहुत ही ज़्यादा अच्छी भी मैं नहीं कहूँगा, लेकिन मूवी काफ़ी बढ़िया है। अगर तुम इंटरटेनमेंट पर पर पर्पस के ऊपर से देखोगे तो मूवी अच्छी है तुम्हें लगेगी, लेकिन अगर तुम as a comic book fan देखोगे तो तुम्हें ये मूवी कई जगह पे कह सकते हो कि उतनी ज़्यादा पसंद नहीं आ सकती है। अब टोटली सबका ओपिनियन डिफरेंट होता है मूवी को लेके। अगर मैं बात करूँ एट द एंड अपनी रेटिंग्स को लेके इस मूवी को, तो मैं इस मूवी को कह सकते हो कि दूंगा 6.5 आउट ऑफ 10। अब ऐसी बात नहीं है कि ये कोई ख़राब स्कोर है, स्कोर बढ़िया है, लेकिन मेरे हिसाब से मूवी और बेटर हो सकती थी। और अगर मैं इसे कंपेयर करूँ वंडर वुमन के प्रीवियस पार्ट से, यानी वंडर वुमन 1 से, तो ऑब्वियसली जो वंडर वुमन का पहला पार्ट था वो इससे काफ़ी बेटर था, मतलब थोड़ा बहुत नहीं काफ़ी बेटर था। स्टोरी वाइज भी, कोरियोग्राफिंग वाइज भी, सब चीज़ के बेसिस पे काफ़ी बेहतर था। लेकिन ये मूवी भी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन उतनी ज़्यादा जो है कह सकते हो कि बेहतरीन नहीं लगी ओवरऑल। अगर मैं सीधे सीधे कहूँ तो ये मूवी मुझे कई हद तक कह सकते हो कि एक्वामैन, बर्ड्स ऑफ प्रे और शज़ैम से कई जगह पे बेटर लगी है, लेकिन फिर भी ये जो है Wonder Woman, Man of Steel जैसी मूवीज़ के जो है कह सकते हो कि टक्कर की नहीं है। तो ओवरऑल कह सकते हो ये मूवी एक अच्छी मूवी है, लेकिन कई जगह पे तुम्हें बोर भी कर सकती है, कई जगह पे तुम लोग के जो है कह सकते हो डिसीजन चेंज भी हो सकते हैं मूवी को लेके। और जब मैंने स्टार्टिंग में मूवी को देखना शुरू किया था तो मुझे लगा था मूवी को कि लेके कि हाँ मूवी अब बढ़िया होगी, मेरे एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा अच्छी निकलेगी, लेकिन एट द एंड वो सेटिस्फैक्शन मूवी ने नहीं प्रोवाइड किया। तो बाकी ये तो मेरा ओपिनियन था, तुम्हारा ओपिनियन डिफरेंट भी हो सकता है। तुम लोग का क्या सोचना है, तुम लोगों ने अगर मूवी देख ली है तो नीचे कमेंट्स पे अपने ओपिनियन शेयर करो, अपना जो है रिव्यू शेयर करो कि तुम्हें क्या लगता है। मैं तुम सभी के कमेंट्स पढ़ूंगा और अगर मुझे कुछ कह सकते हो कि ऐसा लगेगा कि मुझे बताना चाहिए तो मैं जो है रिप्लाई भी करूँगा। बाकी अगर तुम्हें मेरा रिव्यू पसंद आया तो इस वीडियो को अपना थम्स अप देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। और मुझे ये भी बताना कि तुम लोग जो है बाकी चीज़ों के भी रिव्यूज़ वगैरह देखना चाहते हो कि नहीं, मतलब फॉर एग्जांपल एनीमे रिव्यूज़ और कॉमिक बुक की सीरीज़ वगैरह के रिव्यूज़ तुम्हें चाहते हो देखना कि नहीं, वो सब मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। मैं मिलूंगा तुमसे ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, stay tune, stay awesome.